Hello viewers, welcome to my YouTube channel Healthy Foodie. दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी उन खाने पीने की चीज़ों के बारे में जो लिवर के लिए बेहद ही अच्छी होती हैं। लिवर पाचन तंत्र से खून को फिल्टर करता है। ये हमारे शरीर में एक साथ कई काम करता है, जैसे कि हानिकारक और टॉक्सिक पदार्थों को बाहर निकालने का काम, खून की गंदगी को साफ करने का काम, डाइजेस्टिव सिस्टम को दुरुस्त रखने का काम, ये सब लिवर करता है। ऐसे में अगर लिवर को किसी भी तरह की परेशानी आती है तो इससे आप कई बीमारियों की चपेट में आ सकते हैं, जैसे कि liver hepatitis, fatty liver, liver cirrhosis, liver infection, liver cancer, liver में सूजन और यहाँ तक कि लिवर का सही तरीके से ध्यान ना रखने पर liver damage तक भी हो जाता है। तो ऐसे में चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं किन-किन चीज़ों से लिवर को मजबूत और हेल्दी रखा जा सकता है। पहला है आंवला। दोस्तों, आंवला का खाना लिवर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। आंवला में विटामिन सी और कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं जो लिवर को ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से होने वाले नुकसान से बचने में मदद करते हैं और साथ ही fatty liver, liver infection, liver से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए भी आंवले का रस पीना बहुत ही अच्छा माना जाता है। दूसरा है ब्लैक कॉफ़ी। दोस्तों, लिवर को हेल्दी बनाए रखने के लिए ब्लैक कॉफ़ी का पीना भी बहुत ही फायदा करता है। बिना दूध और चीनी की बनी ब्लैक कॉफ़ी लिवर की बीमारी से बचाने में मदद करती है। तो अगर आप लिवर हेल्थ के प्रति जागरूक हैं तो ब्लैक कॉफ़ी के अंदर एक चम्मच देसी घी का डालकर पीने से लिवर से हानिकारक टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं, लिवर मजबूत बनता है और साथ ही लिवर सिरोसिस और liver damage होने जैसी दिक्कतों से भी छुटकारा मिलता है। तीसरा है गाजर और चुकंदर। दोस्तों, गाजर और चुकंदर दोनों में ही आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो रेड ब्लड सेल्स बनाने के लिए ज़रूरी है। ये शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी को भी होने से रोकते हैं। गाजर और चुकंदर में पाए जाने वाले एंजाइम्स लिवर में मौजूद टॉक्सिक पदार्थों को बाहर निकालने में भी मदद करते हैं। लिवर में सूजन को दूर करने में, लिवर को मजबूत बनाने में भी चुकंदर और गाजर खाने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा आप चाहें तो गाजर और चुकंदर का जूस भी पी सकते हैं। अगला है टोफू पनीर। दोस्तों, लिवर के लिए टोफू का खाना भी लाभदायक होता है। एक रिसर्च के अनुसार सोया प्रोटीन जो टोफू में मौजूद होता है वो लिवर में फैट बनने की प्रक्रिया को कम कर देता है, जिससे कि आपको फैटी लिवर जैसी दिक्कतों से जूझना नहीं पड़ता। इसके साथ ही साथ इस प्रोटीन को खाने से लिवर की कोशिकाएं भी मजबूत होती हैं। इसके अलावा टोफू में फैट भी कम होता है और प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होती है, जो हमारे शरीर के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है।
अगला है ड्राई फ्रूट्स। दोस्तों, ड्राई फ्रूट्स में आप अखरोट, बादाम, काजू, पिस्ता और अंजीर का सेवन कर सकते हैं। ये ड्राई फ्रूट्स हमारे शरीर के दो अंगों का खास तौर पर ध्यान रखते हैं। एक है हमारा ब्रेन और दूसरा है हमारा लिवर। अखरोट, बादाम, काजू, पिस्ता और अंजीर ना केवल हमारे लिवर की सफाई करते हैं बल्कि लिवर के सेल्स को डैमेज होने से भी बचाते हैं। अगला है हल्दी। दोस्तों, हल्दी केवल एक मसाले के रूप में ही उपयोग नहीं की जाती है, बल्कि ये लिवर के लिए एक औषधि के रूप में भी प्रयोग करी जाती है। हल्दी में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट्स गुण मौजूद होते हैं, जिसमें से एक है करक्यूमिन। दोस्तों, ये करक्यूमिन एक शक्तिशाली इंग्रेडिएंट होता है जो ना सिर्फ लिवर की सेहत के लिए लाभदायक है, बल्कि ये करक्यूमिन लिवर को साफ करने का काम भी करता है, लिवर इंजरी होने से बचाता है, लिवर की फंक्शनिंग को भी बेहतर बनाता है और साथ ही लिवर कैंसर के खतरे को भी घटाता है। अगला है दालें। दोस्तों, लिवर के लिए प्रोटीन का लेना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। लिवर खराब होने पर प्रोटीन ढंग से शरीर में बन नहीं पाता है, तो ऐसे में दालों का सेवन करना लिवर को सही रखने के लिए अनिवार्य है। इसमें आप चने की दाल, हरे मूंग की दाल, अरहर की दाल, मलका मसूर की दाल, ये सब ले सकते हैं। ये दालें आपके खून में मौजूद कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी मदद करती है, जिससे कि लिवर पर फैट जमना कम हो जाता है। अगला है फ्रूट्स। दोस्तों, लिवर को बेहतर तरीके से काम करने के लिए फलों का उपयोग करना तो बेहद ही ज़रूरी होता है। लिवर को हेल्दी और मजबूत बनाने के लिए आप अपनी डाइट में अंगूर, सेब, केला, पपीता, संतरा, ब्लूबेरी, स्ट्रॉबेरी, अमरूद, एवोकाडो, इन सब फलों का प्रयोग कर सकते हैं। ये फल हमारे शरीर में एक साथ कई काम करते हैं, जैसे कि हानिकारक और विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालते हैं, खून की गंदगी को साफ करते हैं, डाइजेशन सिस्टम को दुरुस्त रखते हैं और लिवर इन्फेक्शन, लिवर को मजबूत करने में और साथ ही लिवर को डैमेज होने से भी बचाते हैं। अगला है हरी सब्जियां। दोस्तों, लिवर के लिए हरी सब्जियों का खाना तो बहुत ही ज़रूरी होता है और सिर्फ लिवर के लिए ही क्यों नहीं, पूरे शरीर के लिए हरी सब्जियां खाना अच्छा होता है। तो ऐसे में आप हरी सब्जियों में पालक, मेथी, साग, बथुआ, पत्ता गोभी, ब्रोकली, खीरा, मटर, फूल गोभी, हरी फलियां, इन सब का सेवन आसानी से कर सकते हैं। ये आपके लिवर को ना सिर्फ हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाती हैं, बल्कि हमारे लिवर को डैमेज होने से बचाती है, Fatty Liver की समस्या से रोकती है और साथ ही लिवर से जुड़ी कई और घातक बीमारियों से भी बचा कर रखती हैं।
अगला है ग्रीन टी। दोस्तों, लिवर को सही रखने के लिए ग्रीन टी का पीना भी अच्छा माना जाता है। ग्रीन टी में कई खास ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो आपके लिवर को सुरक्षित बनाते हैं, Liver Infection, Fatty Liver को होने से बचाते हैं, लिवर से खराब टॉक्सिन्स को भी बाहर निकालते हैं और लिवर की सूजन अगर कोई है तो उसे भी धीरे-धीरे कम करने में ग्रीन टी अहम भूमिका निभाती है। तो दोस्तों, ये थी ऐसी खास खाने-पीने की चीज़ें जो हमारे लिवर की सेहत को तो बेहतर बनाती ही हैं, साथ ही हमारे पूरे शरीर को ओवरऑल हेल्थ को भी सुधारने में मदद करती हैं और शरीर को स्वस्थ और तंदुरुस्त बनाती हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, शेयर कर दीजिए अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस यूट्यूब चैनल को जिसका नाम है Healthy Foodie, ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, thank you.